डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक नई सीरीज शुरू करने वाले हैं और वो सीरीज है Inorganic Polymers के ऊपर। Inorganic Polymers जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे inorganic polymers of silicon and phosphorus. तो इनके पॉलीमर्स के बारे में पढ़ेंगे हम, लेकिन इस लेक्चर में, लेक्चरों की इस सीरीज में हम क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे about the inorganic polymers and what are the difference between inorganic polymers and organic polymers. तो Inorganic Polymers को जानने के लिए सबसे पहले आपको ये जरूरी है कि, अ, अ, Organic Polymers की क्या प्रॉपर्टीज होती है और Inorganic Polymers की क्या प्रॉपर्टीज होती है and how they different from each other, कैसे वो एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं। तो इसको हम इस लेक्चर में हम कवर करेंगे कि इनऑर्गेनिक एंड Organic Polymers के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं। पहले तो हम ये देख लें कि पॉलीमर्स हम किसे कहते हैं। पॉलीमर आप जानते हैं, पॉलीमर हम किसे कहते हैं, जो छोटी-छोटी यूनिट से मिलके एक बड़ा यूनिट जब बन जाता है, एक छोटे-छोटे मॉलिक्यूलर वेट कंटेनिंग मोनोमर्स से जब एक बड़ी यूनिट बनती है, बड़ा मॉलिक्यूलर वेट का मॉलिक्यूल बनता है, तो उस, उस बड़े मॉलिक्यूलर वेट के, अ, जो यूनिट होती है उसको हम क्या कहते हैं, पॉलीमर कहते हैं। पॉलीमर किसमें यूजफुल है? Polymers are useful in electronics, medicine, fibres, they are also used as structural materials. तो जो पॉलीमर्स हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज होते हैं, मेडिसिन्स में यूज होते हैं, अ, फाइबर्स में यूज होते हैं। फाइबर्स मीन्स, अ, जो वायर होते हैं, वायर की जो बाहर की जो कवरिंग होती है उसके कवर पर ये यूज हो सकते हैं, या स्ट्रक्चरल मटेरियल की तरह यूज हो सकते हैं। जैसे आप देखते हैं आमतौर जिंदगी में हम लोग देखते हैं पॉलीथीन, प्लास्टिक, ये सब क्या है, पॉलीमर्स के टाइप हैं। तो पॉलीमर्स स्ट्रक्चरल मटेरियल भी बना सकते हैं। अब पॉलीमर्स को अगर देखें तो ये दो तरीके के मेन होते हैं, एक तो होते हैं Organic Polymers और दूसरे होते हैं Inorganic Polymers. अब देखिए Organic Polymers क्या होते हैं। Organic Polymers में जो, जो स्केलेटल सिस्टम होगा उस पॉलीमर का, उसमें मेन क्या कंपोनेंट्स होंगे, कार्बन, ऑक्सीजन हो सकता है और नाइट्रोजन हो सकता है। तो Organic Polymers में जरूरी है कि उसमें कार्बन जरूरी होगा, ओके। उसके अलावा उसमें क्या हो सकता है, ऑक्सीजन हो सकता है या नाइट्रोजन हो सकता है। तो ये तो है Organic पॉलीमर। Inorganic पॉलीमर क्या है, Inorganic पॉलीमर में कार्बन नहीं होगा, कार्बन को छोड़कर जनरली ज्यादातर केस में कार्बन को छोड़कर बाकी एलिमेंट्स जो है वो अटैच्ड होंगे, वो Inorganic पॉलीमर कहलाएगा। अब Inorganic पॉलीमर में क्या होगा, देखिए ये different inorganic elements can join together due to different valencies of inorganic elements. तो यहाँ पर क्या हो गया कि अलग-अलग वैलेंसी होती है एलिमेंट्स की, तो अलग-अलग वैलेंसी की वजह से क्या होंगे, वो अलग-अलग टाइप के एलिमेंट जुड़े हुए रहते हैं Inorganic Polymers में। तो Inorganic Polymers में अलग-अलग टाइप के एलिमेंट्स हो सकते हैं, उसमें कार्बन नहीं होगा, तो वो क्या कहलाएंगे, Inorganic Polymers. और इसमें जो एलिमेंट्स जो पार्टिसिपेट करते हैं इनऑर्गेनिक पॉलीमर बनाने के लिए, वो कौन से ग्रुप के होते हैं, वो होते हैं थर्टीन, 14, 15 एंड 16 ग्रुप के एलिमेंट्स। तो जनरली जो इनऑर्गेनिक पॉलीमर फॉर्मेशन करते हैं वो 13 ग्रुप के, 14 ग्रुप के, 15 ग्रुप के एंड 16 ग्रुप के एलिमेंट्स होते हैं। कार्बन उसमें नहीं होगा, बहुत रेयर होगा। Inorganic Polymers में कार्बन को छोड़कर बाकी एलिमेंट्स क्या करेंगे, बैकबोन बनाएँगे या फिर स्केलेटल बनाएँगे उस पॉलीमर का, और फिर उससे दूसरे ग्रुप्स जुड़े हो सकते हैं, उनसे दूसरे बड़े ग्रुप्स हो सकता है ऑर्गेनिक ग्रुप्स जुड़े हुए हो, लेकिन जो बैकबोन है, जो हम कहते हैं जो बैकबोन होगी या जो स्केलेटल सिस्टम होगा, वहाँ पर कार्बन नहीं होगा इनऑर्गेनिक में, जबकि ऑर्गेनिक में वो जो बैकबोन होगी उसमें कार्बन जरूर होगा उस पॉलीमर की। और यहाँ इनऑर्गेनिक पॉलीमर में कार्बन होगा लेकिन कार्बन बैकबोन में नहीं होगा। बैकबोन में जो एलिमेंट्स होंगे वो 13, 14, 15, 16 के होंगे, लेकिन 14 में कार्बन को छोड़कर और दूसरे एलिमेंट्स के जो एलिमेंट्स होंगे वो उसकी बैकबोन में मिलेंगे, तो उन्हें इनऑर्गेनिक पॉलीमर कहेंगे। तो आप समझ गए होंगे इनऑर्गेनिक पॉलीमर और ऑर्गेनिक पॉलीमर में यह अंतर है कि जो ऑर्गेनिक पॉलीमर है वहाँ पर बैकबोन में कार्बन जरूर होगा, तो वो ऑर्गेनिक पॉलीमर है, जो, जो बेसिक स्ट्रक्चर होगा उसका। और जो इनऑर्गेनिक पॉलीमर का जो बेसिक स्ट्रक्चर होगा वहाँ पर कार्बन नहीं होगा, साइड में हो सकता है कहीं पर, किसी जगह पर वो ग्रुप की फॉर्म में हो सकता है, ग्रुप अटैच्ड हो सकता है, लेकिन मेन जो, जो मेन स्केलेटल जो फॉर्म होगी वहाँ पर कोई भी कार्बन एटम नहीं होगा, तो वो क्या होगा, वो होगा एक इनऑर्गेनिक पॉलीमर। इसको हम एग्जाम्पल से भी समझेंगे। ये अब देखिए हम दो एग्जाम्पल से इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। ये जो पॉली, ये जो पॉलीमर मैंने लिखा है, देखिए इसमें silicon oxygen silicon oxygen silicon oxygen, तो इसके बैकबोन में, या हम जैसे हमारी बैकबोन होती है रीढ़ की हड्डी, ऐसे ही इसकी जो बैकबोन है वो ये स्ट्रक्चर है, ये यूनिट है। तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर कोई कार्बन एटम नहीं, so this is inorganic polymer. जबकि साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पर कार्बन है, तो इसका मतलब ये एक इनऑर्गेनिक पॉलीमर है। जबकि यहाँ आप देखिए यहाँ पर ये जो बैकबोन है इसकी, ये देखिए ये यहाँ पर कार्बन है, यहाँ कार्बन है, कार्बन, ये इसकी बैकबोन है, इसमें क्या है, कार्बन है। तो बिना कार्बन के ये ऑर्गेनिक पॉलीमर नहीं है, जहाँ पर बैकबोन में जरूरी है, ये साइड में है। तो ये साइड में तो हो सकता है, लेकिन बैकबोन में कार्बन अगर है तो वो ऑर्गेनिक पॉलीमर है, और अगर यहाँ पर बैकबोन में इसकी या स्केलेटल में इसके अगर कार्बन नहीं है तो ये क्या है, एक इनऑर्गेनिक पॉलीमर है। अब हम देखेंगे कि जो इनऑर्गेनिक Polymers हैं और जो Organic Polymers हैं उनके बीच में क्या-क्या डिफरेंस है। सो वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे इनके बीच के डिफरेंस को। ये सबसे पहला जो डिफरेंस जो मैंने आपसे कहा था वो है inorganic polymers does not include carbon atom in the backbone, and जो Organic Polymers हैं एसेंशियली उनमें क्या होगा, कार्बन एटम उनकी बैकबोन में होगा। और इस कार्बन के साथ और कौन से एलिमेंट पॉसिबल है, और जो एलिमेंट पॉसिबल है वो दोनों में ही हो सकते हैं, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर, वो ऑर्गेनिक में भी हो सकते हैं, इनऑर्गेनिक में भी हो सकते हैं। लेकिन जो मेजर डिफरेंस है वो है उनकी बैकबोन का और स्केलेटल सिस्टम का। अब अगर हम दूसरा डिफरेंस देखें इनके बीच में, तो आप देखेंगे कि इनकी इनफ्लेमेबिलिटी। तो अगर हम Inorganic Polymers को देखें, ये Inorganic Polymers हैं और ये Organic Polymers हैं। तो Inorganic Polymers generally non inflammable होते हैं, सॉफ्टन और मेल्ट एट हाई टेम्परेचर। ये इनफ्लेमेबल होते हैं, नॉन इनफ्लेमेबल होंगे, जल नहीं पाएँगे, बल्कि क्या होगा, अगर हम टेम्परेचर हाई करेंगे तो ये सॉफ्टन हो जाएँगे, मुलायम हो जाएँगे या फिर गल जाएँगे, लेकिन जलेंगे नहीं। जबकि जो Organic Polymer हैं वो इनफ्लेमेबल हैं, वो आसानी से जल जाते हैं। अब अगर हम इनको देखें, Inorganic Polymers की अदर प्रॉपर्टी देखें, तो जो Inorganic Polymers हैं generally they are good conductors, कुछ को छोड़कर। अभी आप देखेंगे कुछ ऐसे होंगे जहाँ पर उनकी कंडक्टिंग प्रॉपर्टी नहीं होगी, लेकिन यहाँ पर जो, जो जनरल अगर हम कहेंगे तो Inorganic Polymers good conductors of electricity and heat होते हैं, क्योंकि यहाँ पर पोलर कोवलेंट बॉन्ड बनता है। पोलर क्योंकि डिफरेंट टाइप के एटम्स के बीच में बॉन्ड बनता है जनरली Inorganic Polymers के केस में। और ऑर्गेनिक में बहुत कम ऐसा होगा कि जहाँ पर जो डिफरेंट टाइप के मॉलिक्यूल जो एटम्स हैं उनके बीच में बॉन्ड बनेगा, कार्बन के बीच में जनरली बॉन्ड होता है, तो इसलिए ये नॉन पोलर बॉन्ड होता है और ये पोलर बॉन्ड होता है। और ये पुअर कंडक्टर्स होते हैं ऑर्गेनिक जो पॉलीमर्स होते हैं, they are poor conductors of electricity and heat, क्योंकि वहाँ पर जो बॉन्ड होता है वो नॉन पोलर होता है। Inorganic Polymers में इन जनरल जो बॉन्ड होते हैं वो पोलर होते हैं, क्योंकि वो जनरली क्या होते हैं, डिफरेंट एटम्स एलिमेंट्स के एटम्स के बीच में बॉन्ड बनते हैं। अगेन आप देखिए Inorganic Polymers में क्या होता है, क्रॉस लिंक्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं, बहुत ज्यादा क्रॉस लिंकिंग होती है Inorganic Polymers में। तो ये क्या बनाते हैं, हाई डेंसिटी के मटेरियल बनाते हैं, और जो हाई डेंसिटी का मटेरियल होगा वो क्या होगा, हार्ड होगा, फ्लेक्सिबल नहीं होगा, वो क्या होगा, हार्ड होगा। वो गर्म करने पर जरूर वो फ्लेक्सिबल हो सकता है, लेकिन वैसे अगर उसको नॉर्मली देखेंगे तो वो हार्ड होगा। और जो Organic Polymer है वो लेस हार्ड होते हैं, कम हार्ड होते हैं, जबकि क्रॉस लिंकिंग की जो प्रॉपर्टी होती है वो Inorganic Polymers में ज्यादा होती है, इसलिए they are harder, वो नॉन फ्लेक्सिबल होते हैं Inorganic Polymers. और अगर वो नॉन, अगर वो हार्डर होते हैं तो एक और प्रॉपर्टी उनमें होती है, वो होती है डक्टिबिलिटी, डक्टिलिटी की। तो ये जो, जो Inorganic Polymers होते हैं वो लेस डक्टाइल होते हैं, जबकि जो Organic Polymers होते हैं वो मोर डक्टाइल होते हैं। और डक्टाइल का मतलब क्या होता है, डक्टाइल का मतलब होता है कि हम उसको खींचकर उसको पतला कर सकते हैं, मतलब हम उसको खींच सकते हैं। तो ये तभी होगा जब वो फ्लेक्सिबल होगा, जब वो हार्डर नहीं होगा तो हम उसको खींच सकते हैं। जैसे हम एक रबर बैंड को खींच सकते हैं, ऐसे ही जैसे हम पतले पतले तार बना सकते हैं किसी मेटल को खींच के, एलिमेंट को खींच के, इसी तरीके से अगर हम पॉलीमर को खींच सकें, उसको इलोंगेट कर सकें तो वो डक्टाइल है। अगर नहीं खींच पाए तो वो क्या है, लेस डक्टाइल है। लेस डक्टाइल कब होगा, जबकि वो हार्डर होगा। वो हार्डर है इसलिए वो लेस डक्टाइल है। ओके, ओवरऑल अगर हम प्रॉपर्टी देखें Inorganic पॉलीमर की तो हम ये कह सकते हैं कि जो Inorganic Polymers होते हैं वो क्या होते हैं, स्ट्रॉन्गर होते हैं, हार्डर होते हैं एंड ब्रिटल होते हैं। ब्रिटल होते हैं, डक्टाइल नहीं होते, they are brittle. Okay, hard होंगे और स्ट्रांग होंगे in comparison to Organic Polymers. Other difference अगर हम देखेंगे तो हम ये देखेंगे जो Inorganic Polymers हैं वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, ये ऑक्सीडाइज नहीं हो पाते इजीली, जबकि जो Organic Polymers हैं उनमें जो डबल बॉन्ड होता है, carbon carbon double bond, C H bond and C C bond, they are prone to oxidation. तो इस तरीके के बॉन्ड जो है वो आसानी से ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, जबकि यहाँ पर जो बॉन्ड है जैसे एस आई ओ बॉन्ड है, ओके, एस आई सी बॉन्ड है, तो ऐसे जो बॉन्ड हैं ये आसानी से ऑक्सीडाइज नहीं होते, अटैकेबल बॉन्ड्स नहीं है, तो इसलिए जो है ये ऑक्सीडाइज नहीं होते Inorganic Polymers, जबकि Organic Polymers can easily oxidise. जो इसमें जो बॉन्ड होते हैं वो आसानी से ऑक्सीडाइज हो जाते हैं। अगर हम एग्जाम्पल्स देखें, दोनों में अगर हम अंतर देखें तो हम ये देखेंगे जो Inorganic Polymers के कुछ एग्जाम्पल्स देखिए क्या है, सिलिकॉन रबर, पॉलीसाइलोक्सेन्स, पॉलीफॉस्फेजीन्स, और इसके कुछ एग्जाम्पल Organic पॉलीमर के, they are polypropylene, polyvinyl chloride, nylon, Teflon. So these are the example of Organic Polymers and these are the examples of Inorganic Polymers. अब अगर हम इन पॉलीमर्स के कुछ यूजेस देखें, general uses, these are the general type of difference, general properties हैं ये इनऑर्गेनिक और Organic Polymers की। ओके, तो अगर हम जनरल यूजेस देखें तो हम देखेंगे जो Inorganic Polymers हैं उनकी प्रॉपर्टी देखिए ये है, वो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज में यूज किए जा सकते हैं, कंजम्पशन ऑफ विंडो, ये construction of windows, door seals, ये इसमें यूज हो सकते हैं, वायर एंड केबल जैकेटिंग में, उनके जैकेट के कवर बनाने में काम आएँगे, skin care and beauty products में भी ये यूज होते हैं Inorganic Polymers. जबकि जो Organic Polymers हैं वो टेक्सटाइल एंड प्लास्टिक इंडस्ट्री में यूज होते हैं, होम इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज हो सकते हैं, शू सोल्स, वेट सूट्स में यूज हो सकते हैं और नॉन स्टिक पेन्स में यूज होते हैं। आपने सुना ही है टेफ्लॉन यूज होता है नॉन स्टिक पेन्स में। तो बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट उनकी प्रॉपर्टीज देखिए। जो Inorganic पॉलीमर है उनका यूज बिल्कुल अलग तरीके से कर रहे हैं और जो Organic Polymers है उनका यूज हम अलग तरीके से करते हैं। तो हर एक की अपनी जगह पर कुछ इंपॉर्टेंस होती है। ऐसे ही इनऑर्गेनिक एंड Organic Polymers का है कि Organic Polymers जो होते हैं वो क्या होंगे, वो फ्लेक्सिबल होते हैं, वो डक्टाइल होते हैं, कम हार्ड होते हैं। ओके, और वो उनकी जो बैकबोन होगी वो आपको ध्यान रखनी है, वो क्या होगी, वहाँ पर कार्बन जरूर होगा। लेकिन जो इनऑर्गेनिक पॉलीमर होंगे वहाँ पर बैकबोन में कार्बन नहीं होगा, साइड में हो सकता है लेकिन बैकबोन में अदर एलिमेंट्स होंगे। 13, 14, 15, 16 के जो एलिमेंट्स हैं they form Inorganic Polymers और they are equally important as you can see their uses. आप उनके यूजेस देख सकते हैं। Inorganic Polymers कितने इंपॉर्टेंट है देखिए, ब्यूटी प्रोडक्ट से लेके इलेक्ट्रिसिटी से लेके हाउस के कंस्ट्रक्शन में उनका कितना यूज है। तो इस, इसके बाद जो नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें हम स्पेसिफिकली दो पॉलीमर हमारे कोर्सेज में हैं, सिलिकॉन्स एंड फास्फोरस के पॉलीमर्स। तो हम इसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा सिलिकॉन्स के ऊपर हम बात करेंगे कि सिलिकॉन्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, क्या होते हैं और कैसे उनको हम यूज कर सकते हैं पॉलीमर्स की तरह। So thank you very much.